हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी लोगों का कवि इंग्लिश स्पोकन क्लासेस के सेकंड लेक्चर में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आज का टॉपिक है हमारा ग्रीटिंग की ग्रीटिंग कैसे दी जाती है। <coughs> सॉरी, तो जब when we meet our friend और यंगर रिलेटिव, मतलब जब हम अपने फ्रेंड से या फिर कोई छोटे जो रिश्तेदार होते हैं, हमारी उम्र से जो छोटे रिश्तेदार होते हैं, हम उनसे मिलते हैं तो हम उनसे कहते हैं हेलो। हेलो मतलब होता है नमस्कार। नमस्कार हम किसी भी वक्त कह सकते हैं, जैसे कि हम सुबह मिले तो सुबह कह सकते हैं, शाम को मिले तो शाम को नमस्कार कह सकते हैं। नमस्कार नहीं कहना है हमको, हेलो कहना है। Okay guys, when we meet our teacher, elder और all people who are our elder, मतलब जब हम हमारे टीचर से, एल्डर से, हमारे बड़ों से या फिर सारे लोगों से मिलते हैं जो हमसे बड़े हैं, बारह बजे, बारह ए एम टू बारह पी एम, मतलब रात के बारह बजे से दिन के बारह बजे तक हम मिलते हैं तो हम उनसे कहेंगे गुड मॉर्निंग, मतलब शुभ सुबह। बारह P M, twelve P M to four P M, जब हम इस टाइम पे मिलते हैं हमारे टीचर, एल्डर, बड़ों से, तो हम बोलते हैं गुड आफ्टरनून, मतलब शुभ दिन। जब हम four P M to eight P M किसी एल्डर पीपल, बड़े पीपल, किसी से भी मिलते हैं तो हम बोलते हैं गुड इवनिंग, मतलब शुभ शाम। जब हम eight P M to twelve A M किसी से मिलते हैं तो हम बोलते हैं गुड नाइट, मतलब शुभ रात्रि। जैसे कि हमसे कोई कुछ सवाल पूछता है हाउ आर यू, मतलब आप कैसे हो, तो हम उसका जवाब देते हैं I am fine, what's about you, मतलब मैं ठीक हूँ, आप अपनी बताइए आपका क्या हाल है। बाय, बाय एक ग्रीटिंग शब्द है, मतलब अलविदा होना, अलविदा कहना। बाय का मतलब होता है अलविदा। When we go from one place to another place, मतलब जब हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो हम बोलते हैं बाय। सॉरी, माफ़ी मांगना, सॉरी मतलब माफ़ी मांगना। When we do some mistake then we say sorry, जब हम कोई गलती करते हैं गलती से तो हम सॉरी बोलते हैं। That's all for today, आज के लिए बस इतना ही, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले लेक्चर में। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।